नमस्कार दोस्तों, मिरा नाम इश्पर्ड सिनहा और अब हम अपने आगे सफर में चुरू करते है अपना सफर आगे हरगाओं स्टेशन से सीथापुर की तरफ और इसी की चलते हम लगों कहांच चुकर हैं काफी बढ़ी हा नजारा कालेज स्टुएंट्स यहां पर देखने को मिले हमें जो अपने कॉलेज के बाद यहां पर ट्रेंस अंचालन जो शुरू हुआ इसको देखने आए फूट ओवर ब्रिज का भी नजारा काफी सुन्दर है कि यह देखिए पूरा व्यू प्लैटफॉर्म नंबर वन हर गाउं इस्टेशन है कि क्रॉसिंग बंद है फूट ओवर ब्रिज के उपर से छोटा सा नजारा और लोगों में अलग ही उपसाहा है अब हम बढ़ते हैं अपने आगे अर्गाउं इस्टेशन को छोड़ते हुए सीता पूर जंक्शन की तरफ और हमारी ट्रेन दूरे-दूरे हर गाउं स्टेशन से निकलती हुई हाँ हाँ जारे बड़े जवर्दास्ते हैं अब यह क्या होना रहा है यह रखता वाई और वाकई काफी सुन्दर स्टेशन बनाया गया है हर गाउं यह देखिए लोग हाथ लाकर अभी वादन करते हुए हर गाउं स्टेशन का श्राइंड बोल्ड और जैसे जैसे लोगों को पता चल रहा है लोगों का ताता लगता रहा है और देखिए सामने लोग अपने घरों से निकल कर इस ट्रेंस अंचालंग के पहले इनाउग्रेशन को देखने के आये हुए है अब देखिए नेशनल हाइवे लखी पूर्सितापूर और हमारी ट्रेन अपनी तूफानी रफ्तार पकड़ते हुए सामने ग्रीन सिंगनल और मारी इनाउग्रेशन स्पेशल ट्रेन अपनी पूरी रफ्तार में सामने मंदर अपी अच्छा नजारा है हाई अब हम इसी सफर में बहाब हुचे है अपने अगले होल्ट पर सहरामल और पर सहरामल होल्ट कभी कुछ ऐसा ही नजारा है काफ़ ज्यादा यहां में लोग आए हुए हुए देखिए पूरा नजारा अटार्व ज्यादा करें देखिए अब हम दिरे दिरे पर सहरामल होल्ट को छोड़ते हुए अगले अगले श्टॉप जरेकात्र की तरफ बढ़ते हैं दोनों तरफ खेत वीच से हमारी चेल पूरी रफ्कार में गलती हुए गलते हुए अब दो खाल्ट पर अलग स्वर्जड़ जादर करते हुए करना का यह देखिए रेकापुर के पास में चोटा सुभी अंदर पास का पास में पहुंचे हैं अगले स्टॉप जहरेका पूर और देरे स्टेशन के रहा पढ़ते हुए हमारी इनाग्रेशन इस्ट्रेशन देले देरे अपनी स्टीट को कम करते हुए यहां देखिए लोगों में काफी अलग उसाहा देखने को बिला लोगों ने काफी सुन्दर तरीके से जहरेका पूरिस्टेशन पर हमाले ट्रेन का अभिवादं किया कि अद्धा इस ग्रेंन हो चुका है और वहां दीरे दीरे बढ़ेंगे अपने अगले स्टॉप अब अगांगों की तरफ कि अद्धे कि दिरे दिरे हम जरेका पूरिस्टेशन को क्रॉस करते हुए अब हमा पहुंचे हैं अपने अगले स्टॉप भूचिया बड़ा गांगों हॉल्ट अच्छे एक बात हमने यहां पर देखी जितने की हॉल्ट है और हमारा हर गांगों हर जगे लोगों में काफी ज्यादा उत्साहा दिखा इस उनाउग्रेशन को लेकर हर जगे आपको पब्लिक बारी मात्रा में दिखी वागे काफी अच्छी बात है और अब हमारी ट्रेन अपनी फूल स्पीड से रफतार से हावा को चीरती हुई हमारे फाइनल स्टॉप सी लेटा पूर जैंक्शन की तरह बढ़ती हुई है काफी सुन्दर नजारा मंदिर और घर काफी सुन्दर नजारा यह देख सकते सामने येलो सिगनल हो चुका है और अब यहां से हमारी इनाउग्राल इस्पेशल ट्रेन धीरे धीरे अपनी स्पीड कम करेगी और सितापूर जेकर्व से पहले क्रॉसिंग और यह देखे इस व्यू के लिए हम लोग हमारी इनाउग्राल स्पेशल ट्रेन में बीच के कोश में बैठे थे जिसके हम आपको यह दिखा पाएं देखिए जे कर्व कर्व पर काफी सुन्दर नजारा और यह देख सकते सामने हमारी डेकुरेटेड लोको और इनाउग्रेशन इस्पेशल ट्रेन अपने सितापूर स्टेशन के आउटर पर कर्व पर मुड़ती हुई और काफी अच्छा नजारा यह देखिए काफी सुन्दर लगती हुई दूरे दूरे हम अपने स्टेशन के तरफ बढ़ रहे हैं पीछे साइट का भी हॉल दिखाओं तो पीछे साइट से भी काफी अच्छा नजारा गर्व पर इसी शौट के लिए हम लोग हमारी इनाग्रियल स्टेशल ट्रेन के मिड कोच में बैठे थे जिससे हम लोग आपको दोनों साइट का यह गर्व वाला व्यू दिखा पाएं कि यह देखिए कि काफी अच्छा नजारा गाड़ी खड़ी भी है और सित और फानिली अपसे था प्रोंच्छा पुछ मिंटों में पहुचने वाले ट्राइक चेंज प्रेक चेंज इदा चली और यह देखिए हम आज चुके हैं सितापूर जंक्षन पर और यह जो प्लाटफॉर्म बना हुआ है यह है मीटर गेस के टाइम का और यह अभी तक बना हुआ है कि देख सकते हैं यहां पर कोई भी ट्रेंस चलान नहीं होता है क्योंकि ट्रैक और प्लाटफॉरं के बीच में डिस्टेंस काभी ज़्यादा है तो यह मिटर इसका इसका इस्टेशन है यहां पर लोग खाली विश्राम के लिए और बैठने लेटने के लिए खाली इसको यूज होता है और जो अपना मेन इस्टेशन अब जो नया बन चुगा सीतापूर जंक्शन वह यह आज चेकर अपने सीतापूर जंक्शन इस्टेशन पर यहां भी लोग अपने मुबाइल में इस तस्वीर इस वीडियो को कैप्चर कर रहे हैं तमाम मीडिया करमी भी यहां पर आए हुए और उन्होंने यह पूरी सिरीज यह पूरे एक इनाउगरेशन के इस्पेशल ट्रेन की पूरी कैप्चरिंग की सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आने वाली अप्रेट्स पाने के लिए